शिवलिंग में एक लोटा जल चड़ाने के फायदे, Advantages of Offering Water in a Shivaling. शिवलिंग हिंदु धर्म में एक पवित्र और महत्वपूर्ण पूजा स्थल है, जिसे देवताओं के रूप में भगवान शिव का प्रतीक माना जाता है. शिवलिंग में जल चड़ाने का प्रत्येक अभिशेक और पूजा सेवा का महत्वपूर्ण हिस्सा है. इसके अलावा इस अद्भुत क्रिया के कई धार्मिक, सामाजिक, मानसिक और आध्यात्मिक फायदे हैं. नीचे दिये गए हैंदी में शिवलिंग में एक लोटा जल चड़ाने के कुछ महत्वपूर्ण फायदे. आध्यात्मिक संबंध को मजबूत करें. शिवलिंग में जल चड़ाने से व्यक्ति और उनका आध्यात्मिक संबंध मजबूत होता है. यह एक पवित्र और आंतरिक अनुभव प्रदान करता है, जो शिव भक्ति को बढ़ावा देता है और मानसिक शांती का अनुभव करने में मदद करता है. पापों का नाश करें. शिवलिंग में जल चड़ाने से मान्यता है कि यह पापों का नाश करता है और भक्त को अच्छाई की ओर प्रवृत्त करता है यह एक स्वच्छ और पवित्र बनाने वाला क्रिया है जो शुद्धता और उच्चता के भाव को प्रकट करती है मान्सिक और शारीरिक स्वास्थे का समर्थन शिवलिंग में जल चड़ाने से मान्सिक और शारीरिक स्वास्थे को समर्थन मिलता है यह मन को शांत करता है और मान्सिक चिंताओं, तनाव और चिंताओं को कम करता है साथ ही ये शरीर की उर्जा को बढ़ाता है और ताजगी और पुनर जीवित करने में मदद करता है आर्थिक और सामाजिक उन्नती जल चढ़ाने के द्वारा भगवान शिव को प्रसन्न करने का अद्भुत तरीका है जो आर्थिक और सामाजिक उन्नती के लिए मददगार होता है। और सौहार्द बढ़ती है। यह परिवार के सदस्यों के बीच एक मेल जोल और आपसी समझदारी का माहौल बनाता है। यह परिवार को एकत्रित करने और आपसी रिष्टों को मजबूत करने में मदद करता है। संतानों की प्राप्ति जल चढ़ाने के द्वारा भगवान शिव से संतानों की प्राप्ति की कामना की जाती है। यह संतानों की वंश परंपरा को बढ़ावा देता है और परिवार में प्रसन्नता और सम्रिधी लाता है। संकटों का निवारन शिवलिंग में जल चढ़ाने के द्वारा अनेक प्राकृतिक और मनुश्यक संकटों का निवारण हो सकता है। शिवजी दुख, दरिद्रता, बीमारी, भै, रोग, शत्रूओं से सुरक्षा और आपात समय में सहायता करने के लिए जाने जाते हैं। मनोकामनाओं की पूर्ति शिवलिंग में जल चढ़ाने से मान्यता है कि यह मनोकामनाएं पूर्ति करता है। भक्त अपनी इच्छाओं, आकांक्षाओं और मनोबल को सिध्ध करने के लिए शिवजी की कृपा और आशीरवाद प्राप्त करते हैं। आध्यात्मिक विकास शिवलिंग में जल चढ़ाने के द्वारा आध्यात्मिक विकास होता है। यह व्यक्ति को आंतरिक शांती, ध्यान, साधना और मन को भगवान की ओर ले जाने का मार्ग प्रदान करता है। इससे उन्नती, संपूर्णता और सामर्थ्य की अनुभूती अभिशापों का परिहार, शिवलिंग में जल चढ़ाने से अभिशापों और श्रापों का परिहार होता है। यह भक्त को पूर्णता, मानसिक शुद्धता और मुक्ति का अनुभव कराता है। शिव की कृपा का प्राप्ति, शिवलिंग में जल चढ़ाने से भगवान श प्रथा पर आधारित हैं। आपकी अनुभूती और आध्यात्मिकता इन फाइदों को बढ़ावा देती हैं। ये सिर्फ धार्मिक प्रक्रिया होने के साथ साथ एक आध्यात्मिक और मानसिक अनुभव भी है। इसलिए जब आप शिवलिंग में जल चड़ाते हैं तो यह आ आपकी आत्मा को पवित्र और प्रकाश में बनाता है। आपको आध्यात्मिक संपूर्णता के दर्षन कराता है और आपके मन, शरीर और आत्मा को एकी कृत करने में मदद करता है। यद्यपी ये फायदे आपको शिवलिंग में जल चड़ाने के बारे में सामान्य ज्ञा प्रदान करते हैं, लेकिन इनकी वैज्ञानिक या आधार भूत सत्यता से कोई संबंध नहीं होता है। ये आम तोर पर धार्मिक और आध्यात्मिक विश्वासों पर आधारित होते हैं और व्यक्ति के विश्वास और अनुभव पर निर्भर करते हैं। ध्यान दें कि शिवलिंग में जल चढ़ाने की प्रथा का पालन करते समय, हमें प्राकृतिक आपदाओं, पानी की कमी, प्रदूशन या किसी और प्रकृतिक संसाधन के अविलंभ उप्योग के साथ अपनी जिम्मेदारियों को ध्यान में रखना चाहिए। हमें अपने पर्यावरण के प्रतिसंवेदन शीलता और स्थायत्व का ध्यान रखना चाहिए और इसे व्यापारिक और स्वयम सेवा प्रशासनिक कारियों के साथ जोड़ना चाहिए। हमें रखना चाहिए और स्वयम सेवा जोड़ना चाहिए।